हेलो बच्चा लोग, आज हमारा जो टॉपिक है वो है inkjet printers. Inkjet printers हमने लास्ट टाइम एक टॉपिक पढ़ा था जीरोग्राफी, वो एप्लीकेशन ऑफ electrostatics का पहला टॉपिक था, ये दूसरा टॉपिक है। इसके अंदर क्या है कि इसका जो वर्किंग प्रिंसिपल है वो electrostatics. अब हमें पता है कि electrostatics mean charge at rest, तो इसका जो वर्किंग प्रिंसिपल है वो चार्ज एट रेस्ट के मुताबिक हमने यूज़ करना है कि वाकई में ही क्या ये ऐसे काम करती है, चेक करते हैं। इसके अंदर होता क्या है कि हमारे पास जो ink होती है उसे हम चार्ज कर देते हैं एक तरीके से। अब चार्ज कर दिया गया तो उसके बाद उस ink को, चार्ज को हम डिफ्लेक्ट कर सकते हैं लेफ़्ट राइट अपने मुताबिक। और जब हम इसको डिफ्लेक्ट करते हैं तो वहाँ पर ये यूज़ होता है इलेक्ट्रोस्टैटिक की फॉर्म में कि चार्ज एट रेस्ट होता है जो कि अपने चार्ज को बेंड करवाता है, मोड़ देता है फोर्स लगा के। तो वो तरीका इस्तेमाल करते हुए ये इसके एप्लीकेशन के तौर पे काम करता है। अब ज़रा देखते हैं कि इसके अंदर कहाँ पर ये एप्लीकेशन यूज़ होती है। आपने देखा होगा कि जो inkjet printers होते हैं ना, उसके ऊपर एक हेड होता है, एक छोटी सी ना ऐसे हेड टाइप एक nozzle होती है जो कि पूरे पेज पे यूं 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 कर रही होती है और वो पूरे पेज को क्या कर रही होती है, प्रिंट कर रही होती है। और page nozzle left right, page up down की शक्ल में मूव कर रहा होता है, जिसके नतीजे में पेज के ऊपर क्या आ रहा होता है, प्रिंट आ रहा होता है। आजकल आपने वो कलरफुल देखे होंगे, लेकिन चूंकि बहुत पुरानी बुक लिखी हुई है तो उसके मुताबिक ये बहुत पुरानी एप्लीकेशन है, सिंगल कलर वाली, मोनो कलर वाली हम इधर देखेंगे। अब होता क्या है, ये भाई साहब होता है आपका पेज, इस पेज के ऊपर यहाँ पे होती है डिफ्लेक्टिंग प्लेट्स, ये डब्बा होता है गटर, गटर मीन जहाँ पे एक्स्ट्रा ink हमारी इधर ज़ाया हो जाएगी। ये होते हैं जी हमारे पास चार्जिंग इलेक्ट्रोड्स, कंप्यूटर कमांड्स, ठीक है। और इस जगह करके हमारा होता है जी वो printhead nozzle. अब यहाँ पर हमारे पास होती है ink. अब हमें पता है कि nozzle में जो ink है वो लिक्विड फॉर्म में जाएगी तो nozzle उसे आगे धार की शक्ल, ड्रॉपलेट की शक्ल देगी। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, इधर हमारी पड़ी है जी लिक्विड ink, ink liquid कह लो, और अब इसे धार में लगाना तो ये खुद ब खुद ऊपर जा नहीं सकती, तो इसको धार बनाने के लिए इसके इसके दरमियान में इन दोनों पॉइंट्स के एक चीज़ एडजस्ट करेंगे, पंप। पंप क्या क्रिएट करवाएगा, प्रेशर। ये यहाँ से ink जाती है यूं। अब स्टार्टिंग में क्या होता है कि ink किसने पकड़ी, पंप ने पकड़ कर इधर भेज दी nozzle पे, nozzle ने उसे बनाया छोटे छोटे फाइन droplets.
ये जी ड्रॉपलेट्स बन गए। ये ड्रॉपलेट्स जाकर स्ट्राइक करेंगे paper के ऊपर। ये आपका जी paper है इस तरह, और ये paper की आपको सिर्फ लेफ्ट साइड दिखाएगा, यूं करके, यूं करके सिर्फ ये paper की लेफ्ट साइड दिखाएगा। अब जब हमने paper के ऊपर ink प्रिंट करनी होगी तो हम इन चार्जिंग इलेक्ट्रोड, सॉरी मैं तो नाम लिख देता हूँ, चार्जिंग इलेक्ट्रोड्स, और ये वाले डिफ्लेक्टिंग या डिफ्लेक्शन प्लेट्स। तो जब हम कहते हैं कि हमारी ink पे आके paper पे स्ट्राइक करे तो हम इस चार्जिंग इलेक्ट्रोड्स वाले सेटअप को बंद कर देंगे। जब हम इस सेटअप को बंद कर देंगे तो ink न्यूट्रल हो जाएगी, इस पे चार्ज कोई नहीं था पीछे। जब वो आएगी इन डिफ्लेक्टिंग प्लेट से गुजरने लगेगी तो इसके ऊपर कोई चार्ज नहीं है तो इनका कोई असर नहीं होगा, जिसकी वजह से सीधी जाकर स्ट्राइक करेगी paper पर और paper पर कुछ वर्ड लिख हो जाएगा, यानी कि जो चीज़ छपनी होगी वो छप जाएगी, प्रिंट हो जाएगी। अब वो भी आपको समझाता हूँ। लेकिन जब हम चाहते हैं कि जहाँ पर कुछ ना नहीं लिखना, हम चाहते हैं कि यहाँ पर प्रिंट ना हो पेज पे, या उतने हिस्से का जो पॉइंट है वो आपका लेटर हेड जो है ये सॉरी printhead है, ये इसे क्या करे, स्किप करे, तो हम इन चार्जिंग इलेक्ट्रोड्स को ऑन कर देंगे, ये इस ink को नेट एक चार्ज प्रोवाइड कर देंगे। उसके बाद जब ये डिफ्लेक्शन प्लेट से गुजरेंगे तो इस डिफ्लेक्शन प्लेट्स का इस ink पे असर शुरू हो जाएगा और ये ink बजाय paper पे जाने के बैंडिंग लेगी, लेकर सीधी गटर में। अब होता कुछ यूँ था कि अगर हमारे पास जो पुराने ज़माने में थे सिंगल कलर वाले, तो वो ink जो गटर में आती थी वो किसी एक सिस्टम के मुताबिक इस गटर से होते होते वापस हमारे ink पॉट में, यानी कि जहाँ पर लिक्विड ink है ink पॉट में चली जाती थी और यूज़ होती थी। लेकिन आजकल आपने जो कलरफुल प्रिंटिंग वाले सिस्टम है उनमें चूँकि मल्टीपल कलर होते हैं, वो कलर्स आपस में जब गटर में जाते हैं तो वो मिक्स होकर ख़राब हो जाते हैं। अब वो जो ink इधर बचती है वो ink आपने अक्सर देखा होगा प्रिंटर वालों के साथ एक छोटी सी बोतल पड़ी होती है, उसके अंदर उन्होंने पाइप लगाया होता है, तो वो ink फिर सारी ज़ाया हो जाती है, वो रीयूज़ नहीं होती। लेकिन चूँकि सिंगल कलर हो तो वो ब्लैक कलर की ink हम बार बार यूज़ करते रहते हैं। अब प्रिंट का सिस्टम क्या है, इधर मैं जैसे कि ये एक वर्ड लिख रहा हूँ, पूरा एक एक वर्ड ए लिख देता हूँ, इस ए को समझ लो। ये जी एक पूरी शीट है, इस पूरी शीट के ऊपर हमने जी एक वर्ड ए लिखना है। तो इसके ऊपर क्या जुगाड़ लगाते हैं कि लेटर हेड है जी यूं यूं मेरे पास ये देखो, ये यूं शुरू हो रहा है इस साइड से पेज के, यूं जब ये पहुंचेगा ना इस जगह, इतनी जगह, ये ब्लू वाले एरिया में, तो अब हमें पता है कि ब्लू एरिया से हमने जो चीज़ है वो खाली है, वहाँ पर स्पेस है, नहीं लिखना कुछ भी। तो ये क्या करेगा, ये अपने चार्जिंग इलेक्ट्रोड्स को हुक्म देगा कंप्यूटर की, क्योंकि ये सारी कमांड कंप्यूटर ने देनी, कंप्यूटर हुक्म देगा भाई शुरू हो जाओ, ये शुरू हो जाएंगे, इनको चार्ज दे देंगे, डिफ्लेक्शन होगी, पेज पे इंक नहीं पहुंचेगी और सारी गटर में, और फिर यूज़ जो भी होना होगा। लेकिन जब ये वाले, ये वाला हिस्सा शुरू होगा, ये, ये ए वाला, ये वाला, तो अब देखो ये पूरी लाइन इसने लिखनी है, ये वाली, यानी कि प्रिंट करना है इसके ऊपर। तो क्या होगा, इनको हुक्म आएगा कुछ नहीं कहना, इनको जाने दो, इंक सीधी आएगी, स्ट्राइक करेगी और nozzle हेड यूं मूव कर रहा है, शू, जैसे स्प्रे पेंट होता है, तो शू मूव कर रहा होगा, तो इस पूरी पे लिखा जाएगा। अब ये वाला हिस्सा जब पहुंचेगा तो <coughs> कंप्यूटर, ये जो हमारे चार्जिंग इलेक्ट्रोड्स हैं, इन्हें फिर हुक्म आ जाएगा, जनाब साहब ऑन हो जाओ, इनको नहीं पहुंचने देना। ये ऑन हो जाएगा, डिफ्लेक्शन प्लेट ऑन होगी, तो ये सारा वापस गटर में। इस तरह जो जो हिस्सा, अब जब ये पूरा ऊपर वाला हिस्सा, लेट सपोज मैं इसको मैं हाईलाइट कर देता हूँ जी ब्लू से, लेट सपोज ये इतना हिस्सा एक हेड में प्रिंट हो रहा है। अब नेक्स्ट हेड के लिए क्या होगा कि पेज थोड़ा ऊपर की तरफ से रख जाएगा, ऐ-, ऐसे था पेज यूँ, ये पेज थोड़ा ऊपर चला जाएगा। अब ये वाला हिस्सा आ जाएगा, ये हिस्सा प्रिंट नहीं करना है, फिर हुक्म आएगा ऑन गटर, फिर ये प्रिंट करना है, हुक्म आएगा ऑफ, ये प्रिंट हो जाएगा। फिर हुक्म आएगा नहीं, ये हिस्सा नहीं करना, ये करना है। इस तरह हमारा, अ, nozzle हेड यूं यूं मूव करता रहेगा और पेज अप और डाउन की, अप की तरफ मूव करता रहेगा या डाउन की तरफ मूव करता रहेगा, और इस तरह पेज के ऊपर जो भी वर्डिंग होगी, इमेज होगी या जो भी चीज़ होगी वो प्रिंट हो जाएगी। हमारे पास जब हम बात करते हैं, अ, ये, अ, ब्लैक एंड वाइट की, तो हमारे पास सिंगल ये हेड होता है, इसमें एक इंक आती है। लेकिन जब हम मल्टीपल की बात करते हैं, कलरफुल प्रिंटिंग की बात करते हैं, तो इससे एक हेड के अंदर मल्टीपल पाइप्स कनेक्ट हो जाते हैं डिफरेंट पोर्ट से, इंक पोर्ट से, या फिर क्या होता है कि डिफरेंट हमारे पास हेड्स आ जाते हैं जो कि आगे मिक्स होकर इंक के साथ प्रिंट करते हैं। यानी कि जो, अ, पैनाफ्लेक्स सिस्टम में जो प्रिंटिंग होती है वो भी मोस्टली इसी तरह ही होती है कि वो एक हेड के अंदर मल्टीपल कलर आ रहे होते हैं तो वो पूरी पैनाफ्लेक्स के ऊपर प्रिंट करना शुरू कर देते हैं, और आपने देखा वो फ्लेक्स आहिस्ता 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 आगे की तरफ निकलना शुरू कर देती है। इससे कोई क्वेश्चन है तो कमेंट में बताएं। लेक्चर एंजॉय किया शेयर करें, लाइक करें और ओके जी।